हेलो स्टूडेंट्स, क्या आपको भी लगता है कि आप किसी से पढ़ाई में कम हैं या आपको रिसोर्सेज नहीं मिली है, पैसों का अभाव हुआ है, किताब खरीदने में दिक्कत हुआ है, या ट्यूशन के लिए पैसा नहीं मिला, या गार्जियन ने आपको ध्यान नहीं दिया? तो जी हाँ, ये सब चीजों से कैसे उबरा जाए इसके लिए ये वीडियो है। अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा, आपको लगेगा कि आपके पास सब कुछ मिला है। स्टूडेंट्स देखो, चार चीजें जीवन में इंपॉर्टेंट है किसी भी विद्यार्थी के लिए। मैं गुरुकुल पद्धति पर नहीं जा रहा हूं, वहां पर जाऊंगा तब और आपको मिर्ची लगेगी। तो मैं चार चीजों पर जा रहा हूं, वो क्या है? लक, नोट कर सकते हो पेन और पेपर में। लक, लेबर, चोरी, चांस। लक सिर्फ आप पर डिपेंड करता है कि आप कितना मेहनत करते हो, किस डायरेक्शन में मेहनत करते हो, पबजी खेलने में मेहनत करते हो या फ्री फायर खेलने में मेहनत करते हो, या कॉपी पर सवाल बनाने में मेहनत करते हो, या मैथ, फिजिक्स, Chemistry, बायोलॉजी का बुक पढ़ने में मेहनत करते हो, या रात में सो करके फेसबुक पढ़ने में मेहनत करते हो। ये लक की बात है। लक लक सिर्फ और सिर्फ भगवान के हाथ में है। ये अभी जो बातें हो रही थी वो लेबर की बातें थी। लक सिर्फ और सिर्फ भगवान के हाथ में कि आपने दो साल जी जान लगा करके मेहनत किया, पंद्रह घंटे का स्टडी किया, लेकिन क्या हुआ, परीक्षा के एक दिन पहले आपका पेट खराब हो गया, पेट चालू हो गया, परीक्षा नहीं दे पाए, मेहनत बेकार चला गया। ये चीजें आपके बस में नहीं है, ये चीजें आपके बस में नहीं है, इग्नोर करिए, कुछ नहीं, आज नहीं हुआ कल होगा, कुछ दिक्कत हो गया था, ये लक हुआ। दूसरा बात लेबर, लेबर मतलब आप कितना मेहनत किए थे। भगवान उसी की मदद करता है जो खुद अपनी मदद करता है। God help those who help themselves. अगर आप मेहनत करोगे आपका लक कभी खराब नहीं होगा। किस्मत का दोष तो देना बंद ही कर दो कि हम आईआईटी के एग्जाम में बैठेंगे और मेरा साठ में चालीस गो सही हो जाएगा, आईआईटी मुंबई में तीन रैंक ला करके कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से बीटेक करेंगे और नरीमन पॉइंट पर एक बढ़िया सा ऑफिस खोलेंगे और उसमें बहुत सारा एम्प्लॉय को रखेंगे। ऐसा कुछ होता नहीं है। लक के बाद लेबर बहुत इंपॉर्टेंट करता, वो भी एक्सीलेंट बेस्ट डायरेक्शन में। तीसरा बात होता है चोरी। चोरी मतलब एग्जामिनेशन में चोरी का जहां पर मौका मिले वहीं पर चौका मारो। पढ़ते समय नहीं, क्लास टेस्ट के समय नहीं, आईआईटी के एग्जाम में बैठे हुए, नीट के एग्जाम में बैठे हुए, आईएएस के एग्जाम में बैठे हुए, NDA के एग्जाम में बैठे हुए, मौका मिल गया चोरी करने का तो कर लेंगे। यहां पर कोई साधुवाद दिखाने की जरूरत नहीं है। और चौथा सबसे बड़ी बात है चांस। एक तो चांस मिला आपको मनुष्य जाति में जन्म होने का, दूसरा चांस मिला ऐसे माँ बाप के घर में जन्म होने का जहां पर आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है, तीन टाइम खाना मिल रहा है, सुंदर सुंदर कपड़ा मिल रहा है और एक बढ़िया सा स्मार्टफोन मिल रहा है। रोड पर जाओ, झुग्गी झोपड़ी में जाओ, वो बच्चा भी है जिसके बदन पर पूरा कपड़ा नहीं है, तीनों टाइम खाना नहीं खा पा रहा है, वैसे बच्चे भी स्ट्रीट लाइट में पढ़ करके आज आईएएस ऑफिसर बन रहे हैं।
वो किसी को ब्लेम नहीं देते। एक्सक्यूज करना छोड़िए, जीवन में तरक्की कर जाओगे। देखिए आज क्या हो रहा है, नॉर्थ इंडिया की तुलना में साउथ इंडिया के बच्चे ज्यादा अच्छे कर जा रहे हैं हायर सेकेंडरी लेवल पर। क्यों? क्योंकि वो लोग का डिस्ट्रैक्शन कम है, मेहनत ज्यादा करते हैं। बिहार, यूपी, दिल्ली, राजस्थान में बच्चों का क्या डिस्ट्रैक्शन ज्यादा। एक तो सरकार ने शिक्षा व्यवस्था को चौपट कर रखा है, स्टेट एजुकेशन को, और दूसरा प्राइवेट स्कूल में फीस ज्यादा होने के कारण कुछ बच्चे वहां जाने से वंचित हो जाते हैं। इसमें तो सरकार का दोष है, ये भी ब्लेम नहीं करना। ब्लेम होने से आप सिस्टम को ठीक कर सकते हो क्या? 20 साल से ऐसा चला रहा है। नहीं, हमको चांस लेना है, लक लेना है और प्लान पढ़ना है उसी रिसोर्सेज में, क्योंकि आपसे भी तो नीचे है कोई जिसको पढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है, किताब नहीं मिल रहा है। आपके पास कम से कम उतना तो मिल रहा है, आपके पास the height के जैसा प्लेटफॉर्म तो है, आपके पास एच आर सिंह सर के जैसा एक MOTIVATION देने वाला तो है, किसी के पास वो भी तो नहीं है। तो ब्लेम करना छोड़िए। देखिए साउथ के बच्चे अच्छा क्यों करें, डिस्ट्रैक्शन कम है, कम टीनेजर्स जो है मोबाइल फोन का यूज कम करते हैं। हमारे यहाँ टीनेजर्स जो हैं आउट एजर्स की तुलना में ज्यादा मोबाइल का फोन यूज करते हैं। तो सबसे पहला बात, मोबाइल को कबाड़ में जाकर के फेंक दो। ऑनलाइन स्टडी करना है तो टैबलेट लो, टैबलेट वो भी कैसा टैबलेट जिसमें वाईफाई इनेबल्ड हो, कॉलिंग की फैसिलिटी नहीं हो, बिना इसके कुछ हो ही नहीं सकता। सबसे पहला स्टेज है। और दूसरी बात क्या है, किसी भी चीज में वांडर देखने की प्रयास कीजिए। वांडर, आश्चर्य। क्यों? जैसे एग्जामिनेशन से कोई निकलता है तो वो उसके दिल का हाल वही जानता है कि क्वेश्चन उससे नहीं सोल्व हो रहा था, लेकिन तुम अगर एग्जामिनेशन नहीं दिए हो, उसके पेपर को देखोगे तो तुमको लगता है आह, ये तो हम आसानी से कर देते हैं। मन में तुम्हारे कुछ और खिचड़ी पक रहा है, लेकिन कहोगे आ, ये तो हम आसानी से तुमसे नहीं बना, ये तो हम तुरंत बना देते। तुमने उस वांडर को नहीं देखा, उस आश्चर्य को नहीं देखा, तो तुम्हारे अंदर कभी भी विजडम नहीं आ सकता। बिना वांडर के विजडम नहीं और बिना विजडम के सक्सेस नहीं हो सकता। स्टूडेंट्स, इस तरह के मोटिवेशनल वीडियो के साथ मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you, thank you very much.